आज हम लोग इस वेडियो में कच्छा चार ये फुलवारी है हिंदी की पुस्तक है इसमें हम लोग इसमें अभ्यास प्रस्नी देख रहे थे तो आज लोग ये पाठ तेरा होशला पाठ को पहले पढ़ेंगे यह पहले इसका वाचन करेंगे इसके बाद इसी वेडियो में इ तो इसको पहले सुनते हैं इस पाठ में क्या कहा गया है जिससे के हमें प्रश्न उत्तर इसके अभ्यास प्रश्न हल करने में आसानी रहे समझने में आसानी रहे जुलाई का दूसरा सकता 15 जुलाई सन 1989 अपनी मा के साथ हमारी कच्छा में एक बच्चा आया उसका उसी दिन दाखिला हुआ था नाम माइकल, स्वस्थ, गोल मटोल, छोटी छोटी आखें, घुंगराले बाल, हस्ता हुआ साचेहरा, कुछ ही दिनों में अपने व्योहार और प्रतिभा के बल पर वह कच्छा में सबकी आँखों का तारा हो गया माइकल, कब मेरा सबसे खास दोस्थ हो गया? मुझे भी पताना चला साथ साथ खेलना, साथ साथ रहना, खेलना, पढ़ना, खाना पीना, मित्र के साथ साथ वह मेरा प्रतिदंदी भी था कच्छा में सबसे अधिक अंक पाने के लिए हम दोनों में होड लगी रहती, वह संगीत में प्रतम रहता तो मैं खेल में माइकल चित्रकला में पुरुषकार पाता तो मैं भासन में, उसे गणित में ज़्यादा अंक मिलते तो मुझे हिंदी में एक दिन सुबह स्कूल खुलते ही प्रधाना चार जी ने हमें अपने कच्छ में बुलवा लिया, बोले बेटा तुम दोनों ने हमारे विद्याले का सदर गोरो बढ़ाया है, चर्नए के बच्चों की राष्ट इस्तरिये प्रतियोगिता होने वाली है, मैंने वहां के एस भर में अपने विद्याले का नाम रोशन करो, तुम्हारी सिच्च का मनजीत साथ रहेंगे, अगले सप्ता ही जाना होगा, इसलिए मनजीत जिसे मिलकर तयारियां कर लो, हमारे खुशी का ठिकाना ना रहा, मैं जब मनजीत मैडम से मिलकर बात की और जी जान से प्रतिय गिता की तयारियों में जुट गए, पूरे एक सप्ता तक हम चन्नाई में रहे, विभिन प्रतियोगिताओं में भाग लिया, माइकल ने संगीत में स्वन्ड पदक जीता, मैंने भासन में, हमें और भी कई पुरुसकार मिले, वहां कई प्रदेशों के बच्चे हमारे दोस बन गए, अब हम जल्द से जल्द घर पहुँच कर इस खुसी को सबसे साजह करना चाहते थे, बस पकड़ने की जल्दी में माइकल ने चौराहे पर जली लाल बत्ती नहीं देखी, और दूसरी ओर से आ रहे वाहन की चपेट में आ गया, खोस आने पर वह अस्पताल में था और दोनों पैर गमा चुका था, रंग में भंग पढ़ गया, सबकी आखों में सिर्फ आशु थे, सुना था कि विपत्ति कभी बता कर नहीं आती, कई बार हमारी जरासी असाउधानी जीवन भर का दुख बन जाती है, वापसी में ऐसा ही हुआ, इस बीच माइकल के पिता जी का तबादला चंडी गड़ हो गया, अपनी माँ पिता जी और बहन के साथ माइकल सहर छोन कर छोन रहा था, यहीं माइकल सहर छोन रहा था, तो लग रहा था, जैसे मेरे सरीर से कोई प्राण ले रहा, माइकल चंडी गड़ जा चुका था, उस दिनों तक दीदी की चिठियां आती रही, जो धीरे-धीरे कम होती गई, वर्सों के अंतराल ने हमें एक दूसरे से लगवग दूर कर दिया था, सिच्छा पूरी होने के बाद मैं अध्यापक बन गया, कच्छा के बच्चों में अभी भी मेरी निगाहें माइकल को ढूरती, पर माइकल का कोई अता पता ना था, कहते हैं इतिहास, खुद को दोहराता है, लगभग ऐसा ही हुआ, अपने विद्याले के बच्चों की टीम लेकर मुझे मुंबई जाना पड़ा, इस बार मैं बहुत साउधान था, सभी बच्चे याता यात के निमों का पालन करेंगे, मैंने चेतावनी पूर्वक कहा, प्रतियोगिताओं का उद्घाटन प्रारम हुआ, उद्घोसक ने बताया कि उद्घाटन एक महान संगीत के द्वारा किया जाना है, पर्दे के पीछे से वाद यन्द बजना प्रारम हुआ, मंच पर धीरे धीरे अंदकार से प्रकास फैलने लगा, वेल्चियर पहिया कुर्सी पर माईक हाथ में थामें, मुझ के अते थे मंच पर आये, सभी ने तालियों की गलगला हट से उनका स्वागत किया, अरे ये तो मेरे बच्पन का मित्र माईकल है, मैं चौग उठा, मेरी आखें खुसी से भर आई, माईकल ने बेहत मधुर्षवर सुनाया, मधुर्षगीत सुनाया, गाते गाते उसकी द्रश्टी मुझ पर पड़ी, मैंने हाथ हिरा कर अभिवादन किया, कारे क्रम समाप्त होते ही मैं दौड़ कर मंच पर गया, माईकल ने मुझे गले लगा लिया, हम दोनों बच्पन के मित्र हैं, माईकल ने मेरे विद्यार्थियों को बताया, इसके बाद माईकल हम सब को वहाँ ले गया जहां वह रुका हुआ था, उसने बताया, तुम्हें याद है न आवनीज, या दुर्गवादुर्गट न, टांगें गवा देने पर मैं जीवन से निरास हो गया था, अपने आपको अच्छम समझने लगा था, उस समय रोजी दीदी ने मुझे हतासा से उबारा, दीदी मुझे समालती, किताबें लाती, कैसेट लाती, उन्होंने मुझे गिटार भी लाकर दिया, तुम एक दिन जरूर प्रसिद संगीत कार बनोगे दीदी कहती, धीरे-धीरे मैंने संगीत का भ्यास प्रार में किया, और अपने सपने को साकार किया, मैं अपना एक संगीत का स्कूल भी चलाता हूं, जहां तमाम बच्चे मुफ्त में संगीत सीख रहे हैं, बच्चे उत्सुकता से माइकल की बाते सुन रहे थे, वह कह रहा था, प्यारे बच्चों, बड़ी से बड़ी बिपत्ती भी सब कुछ समाप्त नहीं करती, बिपत्ती के समय होशला बनाये रखना जरूरी होता है, अगर हमें, अगर हम आप में हिम्मत है, होशला है, तो आप वह अपना लच्च प्राप्त होकर रहेगा, अब हम इसके बाद इसके अभ्यास प्रशन देखेंगे, इस पार्ट में बोध प्रशन दिया गया है, उत्तर लिखें, तो इन सभी प्रशनों के उत्तर कौपे पर हमने लिख लिए हैं, बोध प्रश्न उत्तर लिखिए पहरा प्रश्न दिया है कि माइकल किस गुण के कारण सबकी आँखों का तारा हो गया था तो इसका उत्तर है कि माइकल अपनी आसाधन बुद्धिवत्ता और अपने अच्छे विवहार के कारण सबकी आँखों का तारा हो गया था माइकल के साथ दुर्घटना क्यों हुई तो इसका उत्तर है कि माइकल के साथ उसके असावधानी वाजल्द बाजी के कारण दुर्घटना हुई तो उसमें बताया गया है कि वाज बस पकरने के लिए उसने सिग्नल को नहीं देखा था इसलिए जो है उसका पैर जो है कट गया था और इस तरह से उसके साथ दुर्घटना हो गई इसके बाद प्रसंख्या गाहे दुर्घटना से माइकल पर क्या परहाव पड़ा अगला प्रसन है अपना सपना कैसे पूरा कर पाया। माइकल उत्तर है माइकल स्वें के अपने लगन परिस्रम और रोज दीदी की सहायता है। दीदी रोजी दीदी की सहायता आदि गुणू के बल पर अपना सपना पूरा कर पाया इसके बाद प्रश्चन क्या दो है कि किस ने किसी से कहा बेटा तुम दोनों ने हमारे विद्याले का सदयों गवरों बढ़ाया है ये प्रधाना चार जी ने लेखा कोर माइकल से कहा तुम एक दिन जरूर प्रशिद संगात संगीतकार बनोगे इसका ये जो है माइकल की दीदी ने माइकल से कहा था अगला दिया गया है कि सभी बच्चे यातायात के निमों का पालन करेंगे ये लेखाक ने अपने विद्याले के बच्चों से कहा था अगला है हम दोनों बच्पन के मित्र हैं ये माइकल ने लेखक के विद्यार्थियों से कहा था कि हम दोनों बच्पन के मित्र हैं ये माइकल ने जो लेखक के विद्यार्थियों को जो लेकर आया था उनसे अपना परिचे बता रहा था कि हम और माइकल जोनों बच्पन के मित प्राप्त होकर रहेगा तो यह माइकल ने लेखत के विद्यार्थियों से कहा था अब इसके बाद आता है भासा के रंग इसमें आता है चित्र को देखकर मुहावरे बनाएं इसमें ये भासा के रग में दिया गया है चित्र को देखकर मुहाबरे बनाए चित्र दिया गया है जैसे कि पहला चित्र में इन्होंने मुहाबरा बना दिया है आखों का तारा होना अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें अगर हमको चित मुहावरा लग रहा है कि अंधे की लाठी इसका मुहावरा हो जाएगा हाथी चले बजार और कुटाबों के हजार तो यह हो गया मुहावरा अब इसके बाद अगला आता है कि नीचे दिये मुहावरों का अर्थ लिखे और इसको अपने वाको में प्रियोग कीजिए तो यह कुछ मुहावरे दिये गए हैं जैसे जी जान से जुटना, रंग में भंग परना, आखों का तारा होना तो इसका हम वाक प्रियोग अपने आप कर सकते हैं, यह तिसकों देख लेते हैं, कि जी जान से जुटना, जी जान से जुटने का मतलब क्या होता है, इसका आर्थ क्या होता है, पूरी लगन से काम करना वाकप्योग इसका हम करेंगे वाकप्योग हम अपने सब्दों में अलग तरीके से अलग वाकव में भी कर सकते हैं तो इसमें हमने दिया है कि परिछा की तारीख नजदीक आने पर बच्ची पढ़ाई में जी जान से जुट गए आगे आगे है दूसरा अगला दिया है आँखों का तारा होना बहुत प्यारा होना इसका वाकप्योग सभी बच्ची अपने माता पिता की आँखों की तारा होती है इसके बाद आगे दियागा सब्दों का सुद उच्चारन अब आगे अगला प्रसंद दिया गया है कि रिक्त अस्थानों की पूर्ति कोश्ठक में दिये गया सब्दों को बिलोब सब्दों से खीजिये यहीं कोश्ठक में कुछ सब्द दिये गया है इसको काउपी पर नहीं लिखे हुए है यह हम देख लेते हैं कि कोश्ठक में कौन कौन से सब्द दिये गया है तो हम देखते हैं कि कोश्ठक में दिया गया अंधकार आसा रोता हुआ असावधान सत्रों तो अंधकार का प्रका रोता हुआ है तो इसका हम विलोम सब्द यहां पर हसता हुआ चेहरा था यह लिख सकते हैं इसी तरह से विलोम सब्द की रूप में सब्द को लिखेंगे तो बालक यह तो हो चुका है अब दूसरा है टीम लेकर मुंबई जाते समय में बहुत साउधान था, उसमें असाउधान दिया, असाउधान का विलोम साउधान हो जाएगा, मंच पर धीरे धीरे प्रकास फैलने लगा, अंधकार प्रेलने लगा, उसमें तिसमें प्रकास फैलने लगा, अब माइकल ने छात्रों को बताया कि हम दोनों बच्पन के सत्र तो आगे जो प्रस्ण दिया गया है उसको हम टेक्स्ट बुक से लिए अगला प्रस्ण है कि इन वाक्यों को ध्यान से पढ़िए तो भूत काल में वाक्य दिया गया है कि माइकल ने गाना गया रोजी पुस्तक लाएगी और इसी के आधार पर हमें कुछ वाक्य दिये गये हैं उसमें हमें यह देखना है कि कौन सा काल किस में लिखा गया है तो यह हमें सामने लिखना रहेगा तो अब नीचे दिये गए वाक्यों के सामने उनके काल लिखिए तो दिया गया है कि पिता जी ने बहुत सी बाते बताई तो ये भूत काल हो जाएगा कल विद्याले की छुट्टी रहेगी ये भविश्यत काल हो जाएगा रजिया खाना खा रही है ये वर्तमान काल हो जाएगा अगले माह दीपावली है ये भविश्यत काल हो जाएगा और रागो और स्रियावयायाम कर चुके हैं ये भोत काल हो जाएगा अब इसके बाद है अपनी कलम से काहर बस पकरनी की जल्दी में माइकल ने चौराहे पर जली लाल बत्ती नहीं देखी और दूसरी कोर से आ रहे वाहन की चपेट में आकर अपनी दोनों पैर गमा दिये आप ने भी ऐसी कोई घटना देखी सुनी होगी तो जो जरासी असाउधानी के कारण घटी हो अपने सब्दों में लिखिए तो ये बच्चों के बीच में हम चर्चा करेंगे बच्चों से पूछेंगे और नहीं तो उनको कोई घटना बताएंगे अब इसके बाद दिया गया है कि नीचे दिये गये यातायात से संबंधित संकेतुं का क्या आसे है लिखिए अब यहाँ पर यह दिया गया है चित्र में तो इसमें हार ना पजाएं यह उदारन दे दिया गया है इसके बाद है यह चिन का मतलब होता है कि पब्लिक टेलिवीजन और इसके बाद आता है यहाँ पर यह लाल का गोला बना हुआ है तो इसका मतलब होता है कि रुकें और ये है आगे बस अड़ा है और इसका निसान है धीरे चले ओ आगे बच्चे खेल रहे हैं और ये पीला है पीले का मतलब होता है पीले लाइट का मतलब क्या होता है तैयार रहें और आगे इसमें दिखा है स्टाप स्टाप का मतलब रुक सब्सक्राइब करेंगा निचाने लिए और यहां पर हरी बत्ति है यहां सब्सक्राइब दिखाए गया है इसका यात यात से समन्दित को संकेत है चले हैं आब आता है कि हमें सडख पर चलती समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए तो हम देखते हैं कि क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए तो हमें सड़क पर बाई ओर चलना चाहिए बहुत सारी सावधानिया है जो कि हमने कुछ सावधानियों के इसमें दिया है और बहुत सावधानी से हमें सड़क पार करनी चाहिए आगे दिया गया है कि हमें अपनी कानू में इयरफून लगा कर सड़क नहीं पार करनी चाहिए और नहीं गाली चलाना चाहिए आगे दिया गया है कि हमें सराब पी कर वाहन सड़क पर नहीं चलाना चाहिए और इसके बाद आगे है कि सड़क पार करते समय हमें मुबाइल का प्रियोग नहीं करना चाहिए अगला है क वहां को निर्धारित गती सीमा से अधिक्तीज नहीं चलाना चाहिए तो यह हैं कुछ बाते इसके अलामा भी कुछ बाते और भी दी गई है इसमें जो हमें जानना है और बच्चों को बताना भी है हमेशा पैदल पार पत्थे नी पार पत जो जेबरा क्रासिंग होती इसको अधिक्त पार पत बोलते हैं से बच्च देश से अधिक्ती चलाना चाहिए दो चलाते समय दियांग्य को बिकास की मुख धारा में साविलगों के उदेश से 16 दिसंबर 2016 दिव्यांग जन अधिकार विधियक 2016 पारित किया गया है तो आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद